Hello my dear passionate NEET aspirants, welcome back to Magnet Brains IIT-JEE NEET. मैं हूं डॉक्टर रितिका भारद्वाज, आपकी बायोलॉजी मेंटर, और आज के इस सेशन में मैं आपके लिए लेकर आई हूं डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम के सोल्यूशन। प्रीवियस सेशन में हमने बात करी थी, यानी कि टॉपिक कवर किया था फंजाई को लेकर। तो फंजाई का आज हम सॉल्व करने वाले हैं डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम। उम्मीद करती हूं, I just hope कि आपने फंजाई में दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक थी उससे अपना डीपीपी डाउनलोड करके सॉल्व कर लिया होगा। लेकिन फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम है, आप देखना चाहते हैं कि क्या सोल्यूशन था, क्या आपके आंसर्स करेक्ट थे, और अगर करेक्ट नहीं थे तो क्या उसका एक्सप्लेनेशन है, तो ये सेशन आपके लिए है। आज हम सॉल्व करेंगे फंजाई के लिए क्वेश्चंस, लेकिन उससे पहले आपको पता होना चाहिए कि हमारा NEET का कोर्स मॉड्यूल क्या है, क्योंकि अक्सर स्टूडेंट्स पूछते रहते हैं कमेंट्स में, अक्सर वीडियो में जो कमेंट्स आते हैं उसमें मैंने देखा है कि they are always asking कि मैम कौन सी बुक करना है, आ, कैसे एमसीक्यूज करना है। So everything is prepared for you. NEET course module आप एक बार समझ लीजिए, जो कि मैं यूजुअली आपको हमेशा बताती हूँ। तो जो NEET कोर्स मॉड्यूल है हमारा, उसमें हम क्या करते हैं, टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन पर जाते हैं। हर चैप्टर के लिए पर्टिकुलर टॉपिक का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आपको मिलता है, followed by daily practice problem. अब ये क्यों ज़रूरी है? जो टॉपिक हमने पढ़ लिया है उसके बाद हमें क्वेश्चन सॉल्व करना भी ज़रूरी है, तभी हम उस टॉपिक में पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट प्रिपेयर हो पाएंगे। तो उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक में डीपीपी जैसा अभी मैंने बताया मिल जाती है, डाउनलोड करके आप सॉल्व करते हैं। कोई भी दिक्कत है तो आज के सेशन की तरह आपके लिए अवेलेबल होता है डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम का solution, followed by chapter wise multiple choice question. वो जो चैप्टर धीरे धीरे टॉपिक करके जब कंप्लीट हो जाएगा तो उस चैप्टर से रिलेटेड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पर हम फोकस करते हैं, ताकि हमारा फुल ऑन चैप्टर जो है वो रेडी हो जाए। Followed by list of name of scientist. अलग से एक सेशन में हर चैप्टर एंड होने के बाद आपको एक लिस्ट प्रोवाइड की जाती है जहां पर उस चैप्टर से रिलेटेड साइंटिस्ट का नाम, उनके डिस्क्रिप्शन का नाम और उनके दिए हुए ईयर, किस ईयर में उन्होंने काम किया था, इसकी लिस्ट आपको अलग से देती हूँ मैं, क्योंकि मुझे भी पता है कि थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है इतने सारे साइंटिस्ट के नाम याद रखने में, थोड़ी प्रॉब्लम होती है उनके कॉन्ट्रीब्यूशन याद रखने में, भूल जाते हैं कि अरे यार टू किंगडम किसका था, थ्री किंगडम किसका था, फाइव किंगडम तो आप कभी नहीं भूल सकते हो, इतनी बार मैंने आपको वो याद करवा दिया है। तो ऐसी चीजें आप ना भूलो, उसके लिए हम अलग से एक सेशन रखते हैं जहां पर आप हिस्ट्री किसी भी चैप्टर की याद रख सकते हैं, क्योंकि यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आता है NEET के एग्जाम में। Followed by previous year questions. Until and unless we solve previous year question for a particular chapter, for a particular topic, हमारी तैयारी अधूरी रहती है। ऐसा क्यों? क्योंकि हमें पता चलता है कि पिछले सालों में जो भी क्वेश्चन पेपर बने हैं उनमें इस टॉपिक को लेकर क्या-क्या क्वेश्चंस किस फॉर्म में पूछे गए थे। So previous year questions are most important. Then doubt solving session, अभी थोड़े दिन पहले भी मैंने आपको डाउट सॉल्विंग सेशन दिया है और I am regularly checking your doubts. जो भी मुझे आप डाउट्स भेजते हैं वो डाउट्स में उनका सोल्यूशन लेकर, उसका डाउट सॉल्विंग सेशन लेकर आपके लिए आती हूँ, जहां पर आपके नाम के साथ आपका क्वेश्चन रहता है और उसका आंसर आपको मिलता है। तो आप मुझे डाउट्स कभी भी भेज सकते हैं। वीकली टेस्ट पेपर सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है, which will be provided to you, and guidance की कैसे पढ़ना है, कैसे प्रिपेयर करना है, कैसे हम कंसिस्टेंट रह सकते हैं, हमें तैयारी कैसे हंड्रेड परसेंट दिल लगाकर कर सकते हैं, वो वाली बात आपको इस गाइडेंस सेशन में मिलती है। Followed by chapter wise one shot revision, which is very important to bring up your mind for any of the chapter. बहुत सारा जब हम थ्योरी पढ़ लेते हैं, जब हम नोट्स बना लेते हैं, तो हमारे लिए ज़रूरी क्या होता है, उस नोट्स को हम कैसे गो थ्रू करें, तो उसके लिए भी आपको रिवीजन सेशन प्रोवाइड होंगे। इस चीज़ की आपको चिंता बिल्कुल नहीं करनी है। Then we go on with the online test series, which is ultimately for you to जज your own performance so that you can improve it. ये हमारा जो NEET का कोर्स मॉड्यूल है जिसे हम फॉलो करते हैं। Okay, now let's start with the question answer session. और इससे पहले मैं क्वेश्चन आंसर सेशन स्टार्ट करूं, मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहती हूँ कि जो भी सेशंस चल रहे हैं, मैं वहाँ आपको टाइम देती हूँ नोट करने का, अपने नोट्स और प्रॉपरली बनाने का, और गाइड करती जाती हूँ कि कहाँ पर क्या लिखने की ज़रूरत है। उम्मीद करती हूँ कि आप सारे के सारे नोट्स प्रॉपरली बना रहे होंगे, क्योंकि अब जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे सर्टन ग्रुप्स ऑफ ऑर्गेनिज्म, जैसे कि प्लांट के ऑर्गेनिजम्स, जैसे कि एनिमल के ऑर्गेनिजम्स, उनके सब ग्रुप्स, उनके फाइलम, फिर उनमें एग्जाम्पल्स। तो अब जो एग्जाम्पल्स होते हैं डियर स्टूडेंट्स, उसके लिए तो भाई हमें नाम याद रखना ही पड़ेगा। देयर इज नो ट्रिक। और मैं आपको बोलूंगी कि एग्जाम्पल्स के लिए आपको कभी कोई जिंगल बनानी भी नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि एक ही एक ही लेटर से स्टार्ट होने वाले कई सारे नाम होते हैं एग्जाम्पल्स में, अलग अलग चैप्टर में, अलग अलग एरिया में। तो हमें जिंगल बनाकर याद नहीं रखना है, हमें ग्रुप के हिसाब से उसके दो तीन नाम याद कर लेने हैं जो हमारी एनसीईआरटी ने हमें दिए हैं, उसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछता है, question number one says the members of which of the following are litter decomposer. Litter यानी कि कचरे के, या जिसे हम भूसा भी बोलते हैं जो गाय वगैरह के लिए यूज होता है, उस पर डीकम्पोज करने वाले कौन से ऑर्गेनिजम्स होते हैं, हमें आइडेंटिफाई करना है दिए गए एग्जाम्पल, दिए गए ऑप्शंस में से। फर्स्ट ऑप्शन है deuteromycetes, ascomycetes, basidiomycetes and phycomycetes. तो इन चारों ऑप्शंस में से हमें बताना है कि लिटर डीकम्पोजर कौन होता है। तो एक्चुअली में लिटर क्या होता है, it is a waste, it is a waste material, ठीक है, वेस्ट मटेरियल होता है एनिमल्स का, प्लांट्स का। तो इसको डीकम्पोज करना, अगर हमें वेस्ट मटेरियल को डीकम्पोज करना है तो अल्टीमेटली ये स्कैवेंजर जैसा काम कर रहे हैं ना, क्लीन करने का काम कर रहे हैं, कचरे को भी क्लीन कर दे रहे हैं। तो कौन सा ऑर्गेनिज्म होता है जो हमारे वेस्ट मटेरियल के ऊपर भी डीकम्पोज कर ले, यानी इस वेस्ट मटेरियल के ऊपर भी जो फीड कर ले, उसको हम कहते हैं क्या? लिटर डीकम्पोजर। अभी ये तो हमें समझ में आ गया, मैंने ये चीज़ आपको सेशन में ऑलरेडी पढ़ाई हुई है और इसीलिए मैंने आपको, अ, ग्रुप्स और उनके एग्जाम्पल्स का, अ, वो याद करने के लिए बताया था तरीका कि आपको उसे लिख करके याद करना है। अब जैसे यहाँ ऑप्शन में deuteromycetes, ascomycetes, basidiomycetes and phycomycetes है, तो इसमें से कौन सा वाला लिटर को डीकम्पोज करता है? So the one that decomposes the litter, the group that decomposes the litter is the deutero, deuteromycetes. It is the deuteromycetes. Clear? तो ऑप्शंस में ड्यूटेरोमाइसिटीज कहाँ दिया हुआ है? फर्स्ट ऑप्शन ही हमारा ड्यूटेरोमाइसिटीज है जो कि हमारा आंसर है। बाकी सारे ऑप्शंस जो हैं वो डीकम्पोजर्स की तरह लिटर पे फीड नहीं करते। ये हमें कैसे याद रहेगा? अब इसका देखो कोई लॉजिक नहीं है, कोई रीजन नहीं है। वो जो ऑर्गेनिज्म है उस ऑर्गेनिज्म का हैबिटेट ऐसा है और उस ऑर्गेनिज्म की ईटिंग हैबिट्स ऐसी हैं, तो अब हमें यही नाम याद रखने का इंपॉर्टेंस समझ में आता है। तो मैं इसको ऐसे याद रख लेती हूँ, एक ट्रिक बता देती हूँ। हालाँकि ट्रिक्स और जिंगल्स एग्जाम्पल पर वर्कआउट नहीं करवाना है। ड्यूट्रोमाइसिटीज मुझे decomposer, deuteromycetes, decomposer, deuteromycetes, decomposer से मुझे याद रहता है, ठीक है। So this is the first question. Now see the next question. From which of the following most of the antibiotics are prepared? Antibiotics सबसे ज्यादा कौन से ग्रुप से प्रिपेयर की जाती हैं, ठीक है। तो ऑप्शंस में है fungi, plants, actinomycetes and archaebacteria. Clear? जब भी हम एंटीबायोटिक्स की बात करते हैं, इस क्वेश्चन में एक ट्विस्ट है, उस ट्विस्ट से भी ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। इस क्वेश्चन के ऑप्शंस बदलकर भी आपसे पूछा जा सकता है। हो सकता है ए ऑप्शन में दे दें फंजाई, ठीक है, फंजाई, बी ऑप्शन में दे दें एनिमल्स, सी ऑप्शन में दे दें प्लांट्स, डी ऑप्शन में दे दें एक्टिनोमाइसिटीज। ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता था, ठीक है। दूसरा इसमें यह भी हो सकता था कि एनिमल की जगह, एनिमल की जगह, क्योंकि एनिमल थोड़ा सा ऑब्वियस रीजन हो जाता है उसको फॉल्स मार्क करने के लिए, तो इसकी जगह वो आपको दे सकते हैं बैक्टीरिया। तो अगर मैं आपके सामने ये टू सेट ऑफ ऑप्शंस रखती हूं तो दोनों केसेस में आपका आंसर जो है वो चेंज हो जाता है। I will tell you why. दुनिया में सबसे ज्यादा एंटीबायोटिक्स, दुनिया में सबसे ज्यादा एंटीबायोटिक्स जो बनाई जाती हैं वो बनाई जाती हैं पहले नंबर पे, फर्स्ट नंबर पे बैक्टीरिया से।
बैक्टीरियाज। और कौन से बैक्टीरियाज? हर टाइप का बैक्टीरिया यूज होता है एंटीबायोटिक बनाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट नंबर, सेकेंड नंबर पर आती है फंजाई। फंजाई से भी एंटीबायोटिक्स बनाई जाती हैं, ठीक है। तो ये दो ग्रुप्स हैं जिनसे एंटीबायोटिक्स को हमको मिलती हैं। फर्स्ट वाले में प्लांट्स दिया हुआ था, देखो फंजाई तो दिया है, फंजाई तो दिया है, ये तो हमने करेक्ट मार्क कर लिया क्योंकि फंजाई हमें मिल रहा है। प्लांट्स दिया हुआ है, एक्टिनोमाइसिटीज भी नहीं होगा और आर्के बैक्टीरिया एक ग्रुप दिया हुआ है। तो अब हमारे पास क्या बचता है? Fungi is the most correct answer. लेकिन अगर ऑप्शन में फंजाई के जगह साथ में बैक्टीरिया भी दिया होगा तो उस केस में हमारा आंसर बैक्टीरिया की तरफ जाएगा। दुनिया में सबसे ज्यादा एंटीबायोटिक्स इन्हीं दोनों ग्रुप से मिलती हैं। You will always need to identify the most correct answer. आपको क्या फाइंड करना पड़ेगा कि ज्यादा अप्रोप्रिएट आंसर कौन सा है। कई बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट्स मुझे मैसेज कर देते हैं किसी चीज पर कि मैम इस क्वेश-, इस क्वेश्चन का आंसर ये क्यों नहीं हो सकता, यही क्यों है जो आपने बताया है। अब now there the, the concept which is given over there is about the most appropriate option. हमें ऑप्शंस हमेशा देखो, NEET का जो पेपर बना रहे हैं ना वो बहुत टैलेंटेड लोग हैं, ठीक है, और वो तभी अब टैलेंटेड होंगे तभी तो वो एक टैलेंटेड ग्रुप, एक टैलेंटेड बंच ऑफ स्टूडेंट्स को निकाल कर ला पाएंगे, सही है। तो ऑब्वियसली they will be smarter. तो वो हमेशा ऐसे ऑप्शंस देते हैं जहां पर आपको डिलेमा क्रिएट हो जाएगा, आप you will feel a controversy which is the right option. यार ऐसा तो था। अब ऐसे क्वेश्चन में आपको लगता कि शायद archaebacteria is the right answer, no, fungi will be the right answer. Clear? दोनों केसेस में ऑप्शन जब चेंज होंगे तो आपको समझ में आ गया। क्लियर? सबसे ज्यादा एंटीबायोटिक्स इनसे प्रिपेयर होती हैं। Most of the antibiotics, most of antibiotics, antibiotics are prepared from bacteria and from fungi. Clear? Okay, you want to write it, you can write it. So the correct option is option A. Clear? Okay. Now see the next question. The next question says again, edible यानी कि खाने वाली, the one which you can eat, edible ascomycetes fungi, fungus और fungi is और are, कौन सी हैं दिए गए ऑप्शंस में से जिसे हम बोल दें edible fungi? Edible fungi. Again आपको क्या याद रखना पड़ेगा, मैंने आपको इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस भी पढ़ाया है, तो आपको याद क्या रखना पड़ेगा कि एग्जाम्पल कौन सा वाला जाएगा इस पर्टिकुलर कैरेक्टर पे। That is why I told you example याद रखना है। तो उसके लिए आप ये चीज कर सकते हो कि एक पूरी लिस्ट बना लो जिस जहां पर सिर्फ ग्रुप का नाम एग्जाम्पल, ग्रुप का नाम एग्जाम्पल, ग्रुप का नाम एग्जाम्पल, जरूरत है तो उसके सामने उसका कैरेक्टर, ऐसे तीन कॉलम का एक टेबल बना लो।
मेरे ख्याल में हार्डली एक डेढ़ घंटा भी नहीं लगेगा, एक डेढ़ घंटा भी मैंने ज़्यादा बोल दिया, आधा घंटे में आप जो पूरे चैप्टर जो आपके कंप्लीट हुए हैं उसके नोट्स में से ग्रुप कौन सा है, एग्जाम्पल कौन से दिए हैं, ग्रुप कौन सा है, एग्जाम्पल कौन से दिए हैं और उसके सामने कैरेक्टरिस्टिक्स। आपको ये सारे एग्जाम्पल्स, ये सारे ग्रुप्स, इनके कैरेक्टरिस्टिक्स, इनकी कैरेक्टरिस्टिक एज इन इनके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, सारी चीज़ें आपको मेरे सेशंस में मिल जाएंगी। और वो सेशन आप कहाँ पर देख सकते हो, वापस से जाकर जहाँ चैप्टर वाला सेशन चल रहा है अपनी NEET की प्रिपरेशन के लिए, वहाँ पर magnet brains IIT-JEE NEET के चैनल पर देख सकते हो, जहां आप मुझे अभी देख रहे हो, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो एडिबल फंजाई जो है वो कौन कौन सी होती है? एडिबल फंजाई होती है मॉरल्स, मॉरल्स और ट्रफल्स, मॉरल्स और truffles are the edible fungi. Clear? खाने वाली फंजाई जिसे हम खाने के लिए यूज करते हैं। और भी बहुत सारी हैं ऑप्शंस देखिए, morels, Agaricus, truffle, both A and C. So most appropriate answer will be both A and C, क्योंकि दोनों ही एडिबल है, मॉरल्स भी और, अ, ट्रफल्स भी। Clear? So this is the answer. Example का खेल है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a dikaryon is formed when. Dikaryon कब बनता है? ये क्वेश्चन मैंने क्यों दिया है? अक्सर स्टूडेंट्स को लगता है डाइकैरियन मतलब कि दो न्यूक्लियस। हाँ बिल्कुल, मैं भी यही बताती हूँ हमेशा, आपको मैंने बोला है डाई का मतलब टू, कैरियन का मतलब न्यूक्लियस। तो अभी हमें ये बताना है कि कब बनता है डाइकैरियन। और अगर हम डाइकैरियन की बात करें, ठीक है, तो इसमें से, इसमें से डाई का मतलब होता है टू, डाई का मतलब क्या होता है टू, कैरियन का मतलब होता है न्यूक्लियस, टू न्यूक्लियस, ठीक है। तो डाइकैरियन कब बनता है, ये सिचुएशन पूछी हुई है। मैं आपको पहले एक चीज, एक कंसेप्ट समझा देती हूँ इसका और फिर हम इसके आंसर पे जाएंगे। आपने जो मार्क करना था वो मोस्ट प्रोबेबली कर ही दिया होगा। अच्छा चलो मैं आपको ऐसा करती हूँ कि एक मिनट का टाइम दे देती हूँ, आप मुझे बताओ आपके हिसाब से सही आंसर क्या है, फिर मैं कंसेप्ट समझाती हूँ अगर आप उस चीज को पकड़ पाए। पहला है meiosis is arrested, meiosis cell division रुक जाता है। दूसरा, two haploid nuclei do not fuse immediately, दो न्यूक्लियाई जल्दी से फ्यूज नहीं हो पाए थे इसीलिए डाइकैरियन बना। Cytoplasm does not fuse, cytoplasm fuse नहीं हो पाया इसीलिए दो न्यूक्लियस का स्ट्रक्चर बना। And none of the above. What is your answer, you tell me, I will give you a moment. फटाफट से बताओ। लिख दिए सबने अपने answers? Okay, now listen to me. Dikaryon एक ऐसी सिचुएशन जहां पर दो न्यूक्लियस प्रेजेंट है एक सेल में, ठीक है। तो ऐसा कब होगा? ऐसा होगा जब ये एक सेल था, इसका न्यूक्लियस, और ये एक सेल था, इसका न्यूक्लियस, ठीक है, इन दोनों सेल के न्यूक्लियस हैं। अब ये जो न्यूक्लियस हैं जब ये फ्यूज हो जाएंगे तो हम बोलेंगे कि एक न्यूक्लियस है। अगर ये फ्यूज हो जाएगा तो क्या सिचुएशन बनेगी, दोनों न्यूक्लियस एक साथ फ्यूज हो गए तो ये सिचुएशन बनेगी। तो उस सिचुएशन में तो ये मोनोकैरियन ही है, एक ही न्यूक्लियस प्रेजेंट है। हमको चाहिए डाइकैरियन सिचुएशन। तो डाइकैरियन सिचुएशन कुछ ऐसी होगी या नहीं होगी मुझे बताओ? ऐसी होगी ना डाइकैरियन सिचुएशन। और यहाँ पर पूरा साइटोप्लाज्म है, ये साइटोप्लाज्म है, इसमें भी ये साइटोप्लाज्म है, ठीक है, ये साइटोप्लाज्म, ये साइटोप्लाज्म, ठीक है। तो अब डाइकैरियन सिचुएशन ये वाली होगी जहां पर दो न्यूक्लियस होंगे। तो ये दो न्यूक्लियस कब बनेंगे, कब बनेंगे बताओ मुझे? जब ये दोनों न्यूक्लियस फ्यूज नहीं हुए होंगे, when two nucleus do not fuse, do not fuse, तभी तो डाइकैरियन बनेंगे, है ना। और ये फ्यूज तो हो जाते पर इनको रोका किसने है? समय ने। समय में बहुत बड़ी ताकत है। जैसे ही सेल फ्यूज होने लगा तो साइटोप्लाज्म तो मिला, लेकिन दो न्यूक्लियस अभी पास-पास आए हैं और एक साथ फ्यूज नहीं कर पाए हैं, तो वो सिचुएशन डाइकैरियन की सिचुएशन है। जैसे ही ये दो न्यूक्लियस आपस में फ्यूज कर जाएंगे तो वो मोनोकैरियन की सिचुएशन बना लेंगे। तो ये सिचुएशन कब बनती है? जब दो न्यूक्लियस आपस में तुरंत फ्यूज नहीं कर पाते, जैसे ही सेल फ्यूज होना चालू होता है। जैसे ही, जैसे ये दोनों सेल हैं, अगर मैं इन दोनों सेल्स को फ्यूज कराऊंगी तो ये कैसा दिखेगा? ये एक सेल था और ये एक सेल था, दोनों सेल के अंदर साइटोप्लाज्म बना लेते हैं, साइटोप्लाज्म बन गया तो ये फ्यूज हो गया। अब जब तक इस सेल में आ, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है वो दूर दूर नहीं हो जाएगी तब तक तो ये क्या है, एक ही सेल है। और इन दोनों सेल के अंदर, इन दोनों सेल के अंदर मुझे न्यूक्लियस मिल रहा है, लेकिन पास पास में न्यूक्लियस मिल रहा है, ठीक है, मुझे न्यूक्लियस मिल रहा है लेकिन पास पास में मिल रहा है। तो जब तक ये फ्यूज नहीं होंगे तब तक ये सिचुएशन क्या कहलाएगी, डाइकैरियन कहलाएगी। बात समझ गए? When two nucleus do not fuse immediately, it forms the dikaryon situation where in a cell two nucleus are present. जब दो न्यूक्लियस आपस में तुरंत फ्यूज नहीं हो पाते तब वो सिचुएशन क्रिएट होती है जहां पर एक सेल के अंदर दो न्यूक्लियस एक साथ प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि अगर फ्यूज कर जाते तो, तो एक न्यूक्लियस हो जाता। बात समझ में आ गई? ऑप्शंस देखिए क्या क्या थे आपके पास। I hope आपने सही ऑप्शन मार्क किया हो। Meiosis is arrested, it has nothing to do with the dikaryon situation. Then two haploid nuclei do not fuse immediately. Yes, definitely दो न्यूक्लियस एक साथ जल्दी से फ्यूज नहीं हो पाए थे। नेक्स्ट है cytoplasm does not fuse, cytoplasm तो फ्यूज हो गया था। And then none of the above. So correct option is option B, the two haploid nuclei do not fuse immediately. Clear? आप इसको नोट कर लीजिए।
कर लिया note? Okay. <clears throat> Now the next, now the next is truffles are members of. Truffles किसके मेंबर्स होते हैं, कौन सी क्लास के मेंबर्स होते हैं? तो ट्रफल्स को हम जानते हैं कि ट्रफल्स जो होती हैं, truffles are the edible, edible fungi, edible होती हैं, खाने वाली। तो वो कौन से क्लास में बिलोंग करती है? Again the examples are important, ठीक है। कौन से क्लास को बिलोंग करती है? बेसिडोमाइसिटीज को नहीं करती। Truffles always belong to, truffles come from the class Ascomycetes, Ascomycetes. अभी इस पर्टिकुलर सेशन में ही मैंने आपको इतने सारे एग्जाम्पल्स ऑलरेडी प्रैक्टिस करा दिए हैं कि आप यहां से भी लिस्ट अपनी बनाना चालू कर सकते थे। फर्स्ट क्वेश्चन से ही आपको मिल जाएगा, वापस से जाकर के एक बार देख लेना, कई जगह कई ग्रुप्स के एग्जाम्पल्स और उनके कैरेक्टरिस्टिक्स आए हैं। तो एस्कोमाइसिटीज के ग्रुप में आता है ट्रफल्स, तो हमारा ऑप्शन देखिए बेसिडोमाइसिटीज नहीं होगा, एस्कोमाइसिटीज यस, ड्यूट्रोमाइसिटीज नहीं, फाइकोमाइसिटीज नहीं। So correct option is option B, Ascomycetes. Clear? Okay. Now the next question. Now see the next question. Drosophila of plant kingdom किसको बोलो, बोला जाता है ड्रोसोफिला ऑफ प्लांट किंगडम? ये NEET के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर मार्क करिए। मैं आपको एक मिनट का टाइम दे रही हूं। Okay, so done, have you mark the answer? तो ड्रोसोफिला ऑफ प्लांट किंगडम किसको कहते हैं? ऑप्शंस में देखिए, ऑल्टरनेरिया नहीं, एस्पैरेजिलस नहीं, I hope you all have mark the correct answer, that is Neurospora and Albugo नहीं। तो ये न्यूरोस्पोरा अगर आपने मार्क किया है so it is the right answer, और अगर आपने नहीं मार्क किया तो लेट मी टेल यू, जो न्यूरोस्पोरा होता है, न्यूरोस्पोरा जो होता है, इसको न्यूरोस्पोरा को नाम क्यों दिया गया आपको पता है? ये नर्व सेल की तरह दिखता था, जैसे नर्व सेल होता है ना, let me show you, nerve cell कैसा होता था? ये साइटॉन होता था, राइट? साइटॉन के बाद एक्सॉन होता था, इस तरीके का एक्सॉन होता था, और फिर नर्व एंडिंग्स होती थी, रिमेंबर, राइट? ओके, तो इस ऐसे स्ट्रक्चर में यहां पर डेंड्राइट्स होते थे, ठीक है। ऐसे स्ट्रक्चर में ये जो आप इसका एक्सॉन देख रहे हो, टेल देख रहे हो, यानी कि ये वाला स्ट्रक्चर यहां से लेकर यहां तक का ये स्ट्रक्चर जो है बिल्कुल ऐसा ही देखने में हमारा न्यूरोस्पोरा दिखता है। और क्योंकि न्यूरोस्पोरा नर्व सेल की तरह दिखता है इसीलिए उसका नाम न्यूरोस्पोरा रखा गया। Neuro is for nerve cell, neuro is for nerve cell. और नर्व सेल का कौन सा पार्ट दिखता है? एक्सॉन जैसा दिखता है, एक्सॉन जैसा दिखता है। और ये जो न्यूरोस्पोरा होता है, अगर हम इसके इंपॉर्टेंस की बात करें, अगर हम इसके इंपॉर्टेंस को देखें, कि इसका इंपॉर्टेंस क्या है। तो ये बहुत ज़्यादा यूज होता है, अ, जेनेटिक्स की पढ़ाई में, यानी कि जेनेटिस्ट्स जो होते हैं, जेनेटिक्स की पढ़ाई करने वाले जो होते हैं, वो न्यूरोस्पोरा को बहुत यूज करते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि जब भी टिश्यू कल्चर किया जाता है, आप टिश्यू कल्चर समझते ही होंगे, टिश्यू कल्चर मतलब कि कोई चीज़ ग्रो करने के लिए जब हम टिश्यू लेकर के उसे ग्रो कराते हैं, तो टिश्यू कल्चर में यूज होता है, टिश्यू कल्चर में यूज होता है। दूसरा जेनेटिक्स की पढ़ाई में यूज होता है, जेनेटिक्स की पढ़ाई में यूज होता है। जहां पर भी इसे सॉल्ट मिल जाए या फिर शुगर मिल जाए या फिर थोड़ा मॉइस्ट हैबिटेट भी मिल जाए, वहां पर ये इजीली ग्रो करने लग जाता है। It starts growing, it starts growing in that area. So it was easy to grow, easy to obtain. That is the reason कि इसको न्यूरोस्पोरा को ड्रोसोफिला ऑफ प्लांट किंगडम कहा जाता है, और इसी रीजन की वजह से it is considered as Drosophila of plant kingdom, Drosophila of plant kingdom. ये कुछ बातें इंपॉर्टेंट हैं, अ, न्यूरोस्पोरा को लेकर के जो आपको याद रखनी है। तो ये जो स्ट्रक्चर है आप ऐसे इसको याद रखने के लिए बना के रख सकते हैं कि इसमें से ये वाला जो है ना, अच्छा इसमें अपने को ऐसा क्या दिख रहा है जो न्यूरोस्पोरा में दिखा होगा, इसमें हमें दिख रहे हैं स्ट्राइएशंस, स्ट्राइएशंस दिख रहे हैं, ऐसे बीच में कटा कटा सा पोर्शन दिख रहा है ना, स्ट्राइएशंस दिख रहे हैं स्ट्रिप टाइप का, तो वो दिख रहा है, इसीलिए न्यूरोस्पोरा जो है उसको बोला जाता है एक्सॉन की तरह दिखने वाला, नर्व सेल की तरह दिखने वाला Neurospora, which is used in many fields. So the correct answer is Neurospora. I hope this much is clear. आप लिखना चाहते हैं तो इसे लिख सकते हैं, लिख लिया? Okay. Now see the next question. Next question says, with respect to fungal sexual cycle, अगर हम फंजाई के सेक्सुअल साइकिल पर जाएं तो choose the correct sequence of event. तो उसमें क्या-क्या इवेंट्स होते हैं? जब हम बात करते हैं फंजाई की फंगल सेक्सुअल साइकिल की, सेक्सुअल साइकिल की, तो वहां पर हमें क्या-क्या मिलता है? वहां पर सबसे पहले सेक्सुअल साइकिल में होता है, सबसे पहला स्टेप होता है fusion of cytoplasm, fusion of cytoplasm. Cytoplasm सबसे पहले फ्यूज होता है, ठीक है। दूसरे नंबर पर हमें मिलता है, दूसरे नंबर पर हमें क्या दिखता है, जब साइटोप्लाज्म फ्यूज हो जाता है तब बारी आती है न्यूक्लियस के फ्यूज होने की, तो फिर हमें मिलता है fusion of nucleus, fusion of nucleus. और जब साइटोप्लाज्म फ्यूज हो गया, न्यूक्लियस फ्यूज हो गए, तब स्टार्ट होता है सेल डिवीजन, तब स्टार्ट होता है सेल डिवीजन।
क्लियर? ये तीन स्टेप सबको क्लियर है। जब भी फंजाई का सेक्सुअल साइकिल होगा तो ये तीन स्टेप होंगे, सीक्वेंस में होंगे। पह-, सबसे पहले साइटोप्लाज्म फ्यूज करेगा, फिर करेगा न्यूक्लियस फ्यूज और उसके बाद होगा सेल डिवीजन। ठीक, तो फ्यूजन ऑफ साइटोप्लाज्म जब भी होता है तो साइटोप्लाज्म को रेफर करने के लिए हम कौन सा वर्ड यूज करते हैं? प्लाज्मा। और प्लाज्मा फ्यूज हो रहे हैं तो प्लाज्मोगेमी, गेमी का मतलब होता है मैरिज, मिलना, तो गेम, गेमस मतलब, मतलब मिलना, तो प्लाज्मा मिल गया तो यानी प्लाज्मोगेमी हो गई। तो फर्स्ट स्टेप होता है प्लाज्मोगेमी, ठीक है, प्लाज्मोगेमी। उसके बाद होता है न्यूक्लियस का फ्यूजन, तो न्यूक्लियस का फ्यूजन कहलाता है karyogamy. The fusion of nucleus is considered as karyogamy. Then we have cell division. और जब भी सेल डिवीजन होगा तो इसमें कौन सा सेल डिवीजन होता है? इसमें होता है meiosis. Meiosis. Now we will find out the answer. अब ये हमारा कंसेप्ट हो गया किसको लेकर? फंजाई को लेकर। अब हमारा ऑप्शन देखो कि सेक्सुअल साइकिल जो है फन-, फन-, फंजाई की, यानी कि फंगल सेक्सुअल साइकिल का करेक्ट सीक्वेंस ऑफ इवेंट क्या होता है? तो सीक्वेंस ऑफ इवेंट ये होते हैं। ऑप्शंस में देखिए, सबसे पहले कैरियोगेमी, फिर प्लाज्मोगेमी और फिर मियोसिस। न्यूक्लियस का फ्यूजन पहले नहीं होता इसलिए ये ऑप्शन गलत। फिर meiosis, plasmogamy, karyogamy, cell division कैसे हो जाएगा जब प्लाज्मा और न्यूक्लियस मिले ही नहीं है, तो ये ऑप्शन भी गलत। फिर है प्लाज्मोगेमी, कैरियोगेमी, मियोसिस, प्लाज्मा का फ्यूजन, कैरियन यानी कि न्यूक्लियस का फ्यूजन और फिर सेल डिवीजन, तो ये सही ऑप्शन है। फिर है मियोसिस, मियोसिस पहले कभी नहीं हो सकता, तो सही आंसर हमारा है option C, that is plasmogamy, karyogamy and meiosis. Clear? And this is the explanation. आप इसको लिख लीजिए, written. Okay, now the next, next is in fungi. Fungi में sexual reproduction takes place by, sexual reproduction किसके माध्यम से होता है? ठीक है, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में इन्वॉल्व स्ट्रक्चर्स कौन-कौन से होते हैं? सबसे पहला तो हम देख लेते हैं स्पोर्स के फॉर्म में रिप्रोडक्शन होता है, यानी कि अलग-अलग टाइप के स्पोर्स इन्वॉल्व रहते हैं, स्पोर्स आर इन्वॉल्व्ड, है ना। जब भी फंजाई का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा तो स्पोर्स जरूर से इन्वॉल्व रहेंगे। और कौन-कौन से स्पोर्स इन्वॉल्व होते हैं, लेट्स सी। स्पोर्स जो इन्वॉल्व होते हैं वो होते हैं ऊस्पोर्स, ऊस्पोर्स, दूसरे होते हैं जूस, अ, सॉरी, दूसरे होते हैं एक्रोस्पोर, अ, एक्रोस्पोर्स, ठीक है, एस्कोस्पोर्स।
Uh, uh, one minute, ascospores, and the third one is basidiospores. Basidiospores बनते हैं, ठीक है। तो oospores का मतलब क्या होता है? Oospores का मतलब जो, आ, कहना चाहिए कि एक जैसे स्पोर्स नहीं होते हैं, यानी कि एक स्पोर हो सकता है मोटाइल हो, दूसरा स्पोर हो सकता है नॉन मोटाइल हो। अलग-अलग टाइप के स्पोर्स जब फ्यूज हो जाते हैं तो वो ऊस्पोर्स हैं। एस्कोस्पोर्स किसी स्ट्रक्चर के अंदर बनने वाले small spores, right, and then we have basidiospores. तो ये आपको समझ में आ गया, क्लियर? ओके, तो अब हमें आंसर देखना है। Ascospores, basidiospores and zoospores. Zoospores are not involved, इसीलिए ये ऑप्शन गलत। Next is zoospore, sporangiospore and conidia. Conidia भी नहीं बनेगा तो ये ऑप्शन हमारा गलत। अब देखो कितना इजी है, कोनिडिया मिल गया या जूस्पोर मिल गया तो ऑप्शन गलत हो गया। बस हमें श्योर रहना पड़ेगा, इसीलिए पॉइंट्स पॉइंट्स में हम लिख-, हमें या, हमेशा याद रखना चाहिए। पैराग्राफ फॉर्म में थोड़ा सा याद करना टफ हो जाता है। Then we have zoospore, oospore, basidiospore. Zoospores are not involve, तो जो चला गया वो है zoo, conidia and zoo. Again next है oospore, acrospore, ascospores and basidiospores. So this is the correct option. यहां पर आपको ये चीज दिख रही है, तो सही ऑप्शन है oospores, ascospores and basidiospores. Correct option is option D. Clear? Okay, if you want to write you can write it. Okay, now the next, next question is yeast Saccharomyces cerevisiae is used in the industrial production of. Yeast जो है बहुत ज्यादा इंडस्ट्रियल पर्पस से यूज होती है, one thing. Second thing, yeast जो है वो बडिंग के थ्रू डिवाइड करती है, यूनिसेल्यूलर अकेली होती है, ठीक है। अब ये दो बातें तो हमें याद रहेंगी, यूनिसेल्यूलर होती है और बडिंग के प्रोसेस से डिवीजन होता है इसमें, और इंडस्ट्रियल पर्पस से सबसे ज्यादा यूज होती है। तो जब हम इंडस्ट्रियल पर्पस देखते हैं ईस्ट का, तो हमें क्या मिलता है, वेयर डज इट वर्क्स, कहां पर काम करती है? तो आपको पता है ये सबसे ज्यादा यूज होती है वाइन बनाने में या फिर बियर बनाने में। वाइन के, अ, फॉर्मेशन में और बियर के फॉर्मेशन में, यानी कि these are the types of alcohol. Alcohol बनाने में यूज हो रहा है इंडस्ट्रीज में, which gives a wide range of revenue, मतलब कि बहुत ज्यादा कमर्शियल पर्पस सॉल्व करती है। तो ऑप्शंस देखिए, सिट्रिक एसिड बनाने के काम आती है क्या? नहीं। Tetracycline is a medicine, is an antibiotic medicine, जहां पर मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था एक्वेरियम में जब फिशेस बीमार हो जाती हैं तो उनको भी टेट्रासाइक्लिन कैप्सूल्स में से दिया जाता है। फिर है इथेनॉल और फिर है ब्यूटेनॉल। तो ये जो अल्कोहल आपको दिख रहा है यही तो इथेनॉल है, है ना, इथेनॉल बन रहा है। तो सबसे करेक्ट आंसर क्या होगा? Ethanol, that is option C. Clear? Okay, now see the next question. Next question is, a fungus contains cell with two nuclei from different genomes. दो अलग-अलग जीनोम्स के न्यूक्लियाई एक सेल में आ गए। Nuclei do, do not fuse but divide independently and simultaneously as new cells are formed. It belongs to. Situation समझो। सिचुएशन कुछ ऐसी है कि फंजाई के पास सेल्स हैं। कहानी समझो, फंजाई के पास सेल्स हैं और वो सेल्स जो हैं उनके पास टू न्यूक्लियाई हैं और वो दोनों न्यूक्लियाई फ्यूज होने को तैयार नहीं है। उन्होंने कहा नहीं हमें फ्यूज होना नहीं है। अब जब ये दोनों फ्यूज नहीं हो रहे, दोनों अपनी अपनी अकड़ में दोनों क्या कर रहे हैं, डिवाइड करते जा रहे हैं। ये वाला सेल डिवाइड कर रहा है, इसने दो सेल बनाए, इस वाले न्यूक्लियस ने डिवाइड करा, इसने दो न्यूक्लियस बनाए। तो बात कुछ ऐसी थी कि ये एक सेल था, इसमें एक न्यूक्लियस यहाँ बैठा था, एक न्यूक्लियस यहाँ बैठा था, ठीक है। उस समय तक ये बहुत अच्छा हैप्पी सेल था, ठीक है। फिर एक दिन क्या हुआ कि ये जो सेल था इसमें एक न्यूक्लियस यहाँ बैठा था, एक न्यूक्लियस यहाँ बैठा था, दोनों की आपस में लड़ाई हो गई, ठीक है। दोनों की जब आपस में लड़ाई हो गई तो सेल हो गया सैड। दोनों ने बोला कि भाई अब हम डिवाइड, हम दोनों एक साथ नहीं मिलेंगे। तो जब इनने ये डिसाइड कर लिया कि इनको मिलना नहीं है तो ये रोने लग गया। एक न्यूक्लियस इसने यहाँ बनाया, एक न्यूक्लियस इसने यहाँ बनाया, ऐसे ही इसने डिवाइड किया, एक न्यूक्लियस यहाँ बनाया, एक न्यूक्लियस यहाँ बनाया। अब रिजल्टेंट ये निकला कि एक ही सेल के अंदर बहुत सारे न्यूक्लियस बनने लगे, फ्यूजन हो नहीं रहा। ऐसी situation but, but divide independently simultaneously as new cells are formed. तो न्यू सेल्स भी, और फिर क्या करेंगे, इससे ये नया नया सेल बनाते जाएँगे। अब देखो ये वाला जो है ये एक नया सेल बनाने की कैपेबिलिटी रखता है, ये वाला नया सेल बनाने की कैपेबिलिटी, ये नया सेल बन जाएगा, ये नया सेल बन जाएगा। और तो बाप रे अब क्या होगा, ये कौन से ग्रुप का एग्जाम्पल है? ये एग्जाम्पल है, ऐसा होता है बेसिडोमाइसिटीज में, बेसिडियोमाइसिटीज में, किसमें होता है? बेसिडियोमाइसिटीज में। Happy cell and sad cell are seen in basidiomycetes. ऐसे करके याद रहेगा, ठीक है। हमें एग्जाम्पल्स, ग्रुप्स याद करना है कैसे भी, ठीक है। ये एग्जाम्पल याद रखिएगा। ऑप्शंस हैं phycomycetes, no, zygomycetes, not at all, deuteromycetes, no, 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 and then we have basidiomycetes, yes, yes, yes. So the option is basidiomycetes. Clear? इस तरीके का प्रोसेस बेसिडियोमाइसिटीज में देखा जाता है। So I hope you all have marked the correct answer for this question. For now, we are done with the daily practice problem का solution जो आपने question solve किए होंगे।
मैं उम्मीद करती हूँ कि आपके सारे क्वेश्चन सही हों, लेकिन मैं ये भी समझती हूँ कि हो सकता है एग्जाम्पल याद करने में थोड़ा टाइम लगे और इसीलिए कुछ क्वेश्चंस आपके गलत हुए होंगे। बट नॉट टू वरी, धीरे धीरे हम जितने ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उतना ज़्यादा हमें एग्जाम्पल्स याद हो जाएंगे। जहाँ कंसेप्ट की बात आएगी वहाँ पे तो हमें कोई मात नहीं दे सकता, लेकिन एग्जाम्पल में थोड़ा सा हमें कवर करना पड़ेगा and that is absolutely fine. अगर आपसे अभी नहीं बन रहा है, धीरे धीरे करके सब बनने लगेगा। सिर्फ कंसिस्टेंट रहने की ज़रूरत है डियर स्टूडेंट्स। मेरी बात मानो, रास्ते में ना बहुत हर्डल्स आते हैं, बहुत बहुत रुकावटें आती हैं, पर चलते रहना is the right thing and the only thing that we can do, that is in our hands, right. तो हमें चलते रहना है, कोई बात नहीं, आगे के सेशंस में सही आंसर्स आपके भी आने लगेंगे। अभी आपको ये सही आंसर्स कैसे लाने हैं, बार बार वो सेशंस देखने हैं जो हमने पढ़े हैं चैप्टर्स को लेकर, टॉपिक्स को लेकर, ताकि आपका अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग बेस क्रिएट हो जाए। तो उसके लिए क्या करेंगे, magnet brains की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए, W W dot magnet brains dot com type करिए, ऑफिशियल पेज एक ओपन होगा। उस ऑफिशियल पेज पर वो ऐसा दिखेगा, यहाँ पर लिखा होगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज, उसमें NEET पर जाइए। NEET पे जाने के बाद बायोलॉजी सिलेक्ट करिए और वॉच नाउ पे क्लिक करिए। जब ऐसा करेंगे तो यहाँ पर एक और पेज ओपन होगा जहाँ पर आपके बायोलॉजी का पूरा कंटेंट दिया हुआ है और यहाँ लिखा है वॉच चैप्टर वाइज वीडियोज़, और यहाँ सीक्वेंस में हर चैप्टर के वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे। उस पर क्लिक करिए, वीडियो इस तरीके से आपके सामने प्ले होने लगेगा। There is nothing very difficult in the world, you can do everything, you can learn all the examples. थोड़ा सा शुरू में दिक्कत होती है, ठीक है। उसके बाद अगर सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं और अच्छा लगा है तो थोड़ा सा अप्रिसिएशन मुझे भी चाहिए, तो आप लाइक कर दीजिएगा। जैसे मैं, अगर आप सही आंसर देते हो या आप मुझे उस क्वेश्चन का आंसर देते हो जो मैंने आपसे सेशन में पूछा है, तो I definitely reply to you. And उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, so that you can solve more and more questions and share it with all your friends and siblings. मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए take care, thank you so much and keep studying.